है अग्याइब कर दोस्तों वेल्कुम तो माई चैनल डियल एसी वर्क में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस्प्लीड एसी की स्प्लीड इसी के जो रिमोट होते हैं सैमसंग का इनवेटर एसी का वह रिमोट कैसे हम चला सकते हैं कैसे वह उसकी फंक दोस्तों हम बात करते हैं यहां पर दोस्तों जैसे सबसे पहले आप यह स्वीच देख रहे हो इस स्वीच होता है ओन ओफ का जहां से हम एसी को ओन ओफ करते हैं उस्तों एसी के अंदर भी ओन ओफ का स्वीच होता है और रिमोट के अंदर भी होता कुछ एसी हो के अंदर न तो रख सकते हैं अगर के स्ट भोड़ probabil कोस्त नहीं चीन कर रा तो हम स्ट उसके नहीं तो हम इसे प्ट बाद कोलिंग के पर कर सकते हैं यह फिर हमें जो है गर्मी चली जाती है जो मौसम ठोड़ा नोर्मल वर जाता क्लाइब­द हए जब ज्ब्यादा कर्मी नहीं उidad और हमें चाहते हैं कि इसे एक Cooler या fan के रूप में इसी को इस्तेमाल करेगा तो वहाँ पर हम दोस्तो इसे fan पे कर सकते हैं यहां पर हमारा compressor बॉंप रहे गा इस हमारा cooling नहीं करेगा पस उसके अंदर fan चलेगा जिससे हमसरी आब डोसके दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों फैन की फैन की जो स्पीड होती है जो आपका इंडोर होता है इंडोर में से जो एर आती है स्पीड होती है उसको हम कैसे अब डाउन कर सकते हैं कैसे उसकी जो एर होती हम बढ़ा सकते हैं या घड़ा सकती दोस्तों उसके लिए सिंपल सा तरीका है यहा यहां से देख रहे हैं जैसे आप यह इस तरीके से अब डाउन कर सकते हैं यहां से यहां से हम अब डाउन कर सकते हैं फैन की स्पीड को उसके बाद आता दोस्तों यह टाइमर का उफसन हम तब करते हैं यूज करते हैं जब हमें एक लिमिट समय तक चलाना होता है कि जैसे हमे सब्सक्राइब लगा सकते हैं उसके बाद दोस्तों जो में फंसन के बारे में आपको बता रहा था यहां पर कुछ औप्शन दी होते हैं अलेंकि इन ऑप्शन की कोई रिक्वर्मेंट जाता नहीं होती पस इन की का ही सर्फ यूज होता है जो आपको मोड चैंज करने हो या फ की के अंदर से एर निकलती है इंडोर में से वहाँ पर जो उसके फ्लैप होते है उस फ्लैप को हम राइट या लेफ्ट करने के लिए इस वाली की का हम यूज करते हैं आई होप दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी दोस् हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिए ओके दोस्तों धन्यवाद